हेलो दोस्तों, BREAKING NEWS ये है कि फाइनली pubg को इंडिया से बैन कर दिया गया है। अभी-अभी आए एक प्रेस रिलीज में इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री ने ये बताया है pubg के साथ और भी 118 chinese apps को बैन कर दिया गया है। इससे पहले भी 29 जून को ministry of information and technology ने टिकटॉक जैसे पॉपुलर ऐप के साथ-साथ जेंडर, शेयरिट और, और भी चाइनीज़ दूसरे टेढ़े-मेढ़े apps को बैन कर दिया था। इस बार भी उन्होंने वैसा ही किया। इससे पता चलता है कि हमारी गवर्नमेंट की इंटरनेट के ऊपर पकड़ कितनी मजबूत है। आपको क्या लगता है कि ये हमारे देश के लिए एक अच्छी पहल है? pubg game बैन होने के बाद ये अचानक से आज ही रुक तो नहीं जाएगा, बट धीरे-धीरे आने वाले कुछ ही दिनों में इसको आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। इंडिया का यूथ pubg game से बहुत ही ज़्यादा एडिक्टेड था। वो हर महीने pubg game पर हज़ारों लाखों रुपए खर्च कर रहा था और इससे उनका ध्यान पढ़ाई से भी हट रहा था। तो आपको क्या लगता है कि ये pubg game बैन होना इंडिया के बच्चों के लिए अच्छा है? आप क्या सोचते हैं, आप हमें बताइए इस वीडियो के नीचे COMMENT करके। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को LIKE करें, SHARE करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें। धन्यवाद। जय हिंद।